हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel live life easy. ये दोपहर का समय है, लंच की तैयारी कर रही हूँ। बीन्स आलू की सब्ज़ी बनाने का इरादा है, इसलिए बीन्स काट रही हूँ। और जी, रूटीन जो है वो छुट्टियों की वजह से जैसा रेगुलर आप देखते हो वीडियोस में वैसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है और इसी वजह से कहीं ना कहीं कंटिन्यूटी पर भी फ़र्क पड़ रहा है। तो मैं जो हूँ कहीं ना कहीं रिलैक्स मोड में हूँ कहना चाहिए, ये बिल्कुल सही रीज़न है। और अब ये जो बीन्स कट गई हैं इनमें से क्या करूँगी मैं, थोड़ी सी बीन्स जो है वो निकाल के रखूँगी। ये ना मैंने आ, मैं बैग मंगाए थे, सेट ऑफ ट्वेल्व आया था, मतलब इनको क्या बोलना चाहिए, मैश बैग या क्या कहूँ, लेकिन ये जाली वाले हैं और वॉशेबल हैं। इनमें ऊपर ज़िप लगी हुई है और एक बार में दो किलो के करीब इसमें सब्ज़ी जो है वो कोई सी भी आप रखोगे आ जाएगी। तो ये मुझे अच्छे लगे, तो ये मैंने क्या किया, इसमें से थोड़ी सी बीन्स जो है वो निकाल के मिक्स वेज के लिए रख ली काट के ही। और ये ऐसे के ऐसे आप फ्रिज में, जैसे नीचे वाले डिब्बे में फ्रिज में सब्जियां स्टोर करते हैं उस तरीके से रख लेंगे। और जो आज का एक और अलग सा काम है जो रूटीन से हटके है, वो बनना है gajarka halwa. तो बहुत ज़्यादा हम पाँच या छः किलो गाजर का नहीं बनाते हैं, दो या ढाई किलो गाजर का एक बार में बनाते हैं। इसमें से दो गाजर मैंने निकाल ली हैं ताकि मैं मिक्स वेज के लिए इनको भी काट के रख दूँ। और जो गाजर का जब हलवा बनेगा तो उसके लिए जब ग्रेटेड होंगी ना तो तब की तब बाकी चीज़ें हो जाएंगी उन गाजरों की, लेकिन ये वाली मैंने काट के रख दी। तो अगर आपको वेजीज स्टोर करनी हो ना, मतलब आपको लग रहा है कि चॉपिंग का टाइम अभी है और जब cooking करना है तब नहीं होगा, तो आप सिंपल काट के रख दो, लेकिन धो के मत रखो सब्जियों को, तो ये ठीक रहती हैं। अगर वॉश करना है आप छिलके समेत इनको वॉश कर लो, फिर ड्राई होने दो, उसके बाद या तो काट के रखो या सिंपल ऐसे काट के रख दो और उसके बाद ये चल जाती हैं आराम से। अब यहाँ पर ये बीन्स आलू की सब्ज़ी वगैरह बन के फिर लंच हो गया था, खाना खा लिया और उसके बाद फिर हम फिर से सो गए। ये सब चीज़ें चल रही हैं। अब शाम के टाइम जब मेरे हस्बैंड आए थे ऑफिस से, तो जब gajarka halwa हमारे यहाँ बनता है तो मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं कि मैंने अभी तक भी एक बार भी शायद ही कभी गज-, gajarka halwa जो है वो खड़े होके अकेले बनाया होगा। या तो वो मेरे साथ परमानेंट रहते हैं या कई बार वो अकेले ही बना देते हैं। जो मेरा काम होता है वो ये होता है कि जो ग्रेटर है उसकी अटैचमेंट्स वगैरह ढूंढ के रखना, क्योंकि वो मैं रखती हूँ किचन में कहाँ रखा है उन्हें नहीं पता होता। और दूसरा जो मेरा काम है गाजरों को छील के, धो के और ये डंठल से उनके काट के रखना ऊपर से और नीचे से। तो ये काम मुझे इन सारी गाजरों का करना है। और जब मैंने इनमें से लगभग आधी गाजर जो हैं वो इस तरीके से छील के वॉश करके दे दी थी, तो वो इन्होंने ग्रेट भी कर दी और देसी घी में थोड़े से एक इलायची के दाने जो हैं वो डाले हैं और एक जो डब्बा भर के गाजर हैं वो ग्रेट हो चुकी और इसको इन्होंने इसमें डाल दिया। अब ये थोड़ी सी कढ़ाई में जब पड़ी रहेंगी ना तो इतने बाकी की गाजरें घिसेंगी, इतने ये थोड़ी सी पिचक जाएंगी और जगह कम घेरेंगी कढ़ाई में। तो पहले ये वाली बड़ी वाली कढ़ाई हमारे पास थी भी नहीं, तो इसलिए भी हम शुरू से ही जब से इस घर में आए हैं दो से ढाई किलो गाजर का ही बनाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं बनाते। अब मैं जो हूँ वो आधी बची हुई गाजरों को छील के धो के और उनके ऊपर का और नीचे का थोड़ा सा हिस्सा कट करके इनको दिया था और ये ग्रेटर में बाकी वाला लोड आधा वाला जो है वो चला रहे हैं। अच्छा, ये फूड प्रोसेसर है इनालसा का, फंक्शन तो इसमें बहुत सारे हैं, लेकिन जब आप cooking में बहुत ज़्यादा अच्छे ना हो या आपके पास टाइम लिमिटेड सही रहता है ना, तो इसके एक दो अटैचमेंट ही ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो मेरे यहाँ तो इसका यही ग्रेटर वगैरह ही यूज़ होता है ज़्यादा, और कभी जूसर वगैरह भी इसका बहुत ज़्यादा हमने यूज़ किया नहीं है, और या फिर ये मिक्सी के तौर पे यूज़ होता है। अब आधी जो है वो ये गाजर चल रही थी, बाकी की ग्रेट हो रही थी। इतने आगे बच्चे बराबर में से खेलने गए हुए थे, तो इन्होंने उस दिन का थोड़ा सा केक रखा हुआ है तो वो खाया और खुश हैं कि gajarka halwa बन रहा है। मिडिल क्लास फैमिली में न्यू ईयर का फर्स्ट वीक शायद इसके बिना पूरा नहीं होता। एक अनकही सी परंपरा है लगभग सभी घरों में कि नए साल पे या विद इन वन वीक हलवा बनता ही बनता है और जल्दी जल्दी भी बन जाता है सर्दियों में। जिनको cooking का या gajarka halwa खाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है वो तो कई बार भी बन जाता है इन दो तीन महीनों की सर्दी में। आप लोग कमेंट करके बताना कि पूरी सर्दी में लगभग आपके यहाँ कितनी बार हलवा बनता है, है ना। और अब डिनर का टाइम हो रहा था तो मैं जो हूँ सब्जियाँ रखी हुई थी, इसीलिए मैंने जो है यहाँ पर बीन्स आलू और एक आध सब्ज़ी और थी, तो इसीलिए मैंने गाजर का हलवे का काम छेड़ भी दिया क्योंकि बर्तन पूरे हो जाते हैं। और अब मैं रोटियाँ सेक रही हूँ, इधर दूध पक रहा था तो ये ताज़ा वाला दूध मलाई वाला इन्होंने जो है इसमें डाल दिया अब। और दूध में या तो आप दूध में पका दें तो थोड़ा सा दूध आपको एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा, लेकिन अगर आप मावा ज़्यादा डाल रहे हैं तो यहाँ पर दूध आपका कम डल जाता है, ये हिसाब होता है। तो I am sure गाजर के हलवे की रेसिपी सबको पता है। और अब तो इंस्टेंट वाला जो कुकर में गैस में मतलब ये है कि कुकर में सीटी लगा दी गाजर में और फिर इसमें घोट दिया, वो वाली रेसिपी बहुत ट्रेंड कर रही है। इनफैक्ट मेरा मन भी कर रहा था कि मैं वो वाला बनाऊं इस बार अकेले खड़े होके, लेकिन इन्होंने कहा कि दूसरी बार में ट्राई कर लेना तुम, मुझे ये ट्रेडिशनल रेसिपी वाला टेस्ट ही पसंद है।
अब लगभग पंद्रह से बीस मिनट चलाने के बाद दूध पूरा ख़त्म हो गया है, दूध और गाजर एक साथ मिक्स हो गए हैं तो फिर ये इसमें चीनी डाल रहे हैं। वो ऑब्वियसली आप अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। और मैं कहाँ हूँ इस टाइम पे, मैं अपना खाना लेके चली गई हूँ, टीवी में बिग बॉस देख रही हूँ। आज मेरे हस्बैंड ने हमसे सबसे लेट में खाना खाया था क्योंकि ऑब्वियसली वो हलवा <laughs> बना रहे थे। और इस टाइम जो है शूट कर रही थी आराध्या, वो स्लैब पे बैठी हुई थी, इनके साथ में बातें कर रही थी। और जी स्लैब पे बैठ के वो वीडियो को ऑन ऑफ ऑन ऑफ कर रही थी कि कब करना है शूट और कब रोकना है। तो इनका जो है पूरा ध्यान हलवे में था और आज उन्होंने एफर्ट डाले कि भाई चलो शूट कर लूँगा, वरना मुझे खड़े रहना पड़ता या फिर ये रेसिपी शूट ही ना होती। अब जो है जब ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई तो ये एंड में जो डल रहा है ये मावा है। मावा इन्होंने ला के रखा हुआ है, कल लाए थे और इसमें से इन्होंने लगभग आधा किलो मावा था शायद, ये इतना डाल दिया था। और ये डिपेंड करता है एक्चुअली वही कि आपने दूध अगर ज़्यादा डाला है तो थोड़े कम मावे में काम चल जाएगा, दूध कम डाला है तो मावा ज़्यादा डालना होता है, वही वाली बात है। अब इसको जो है मिक्स करके अब इन्हें थोड़ी देर और चलाना है और अगला स्टेप जो आएगा वो इसमें आएगा ड्राई फ्रूट्स डालने का। आप काजू वगैरह तो डालते हैं जैसे ऊपर डेकोरेट करने के लिए, लेकिन इसमें बादाम भी रोस्ट करके डाले जा सकते हैं, तो ये हमेशा डलवाते हैं इसमें बादाम। काजू से भी ज़्यादा बादाम का टेस्ट जो है वो मेरे हस्बैंड को पसंद है। अब मैं बात करूँ आपसे अपने मन की, तो एक चीज़ होती है ना कि जब आप लगातार डिसिप्लिन में बंध के कोई काम करते रहते हैं तो उस टाइम पे आपको भले बोरिंग लगता है, लेकिन जो आउटकम होते हैं ना रोज़ के छोटे-छोटे एफर्ट्स के, वो कहीं ना कहीं दिखते हैं, नज़र आते हैं। लेकिन जब आप उन छोटे-छोटे एफर्ट्स को ये सोच के छोड़ देते हैं कि इतनी छोटी सी चीज़ है, आज नहीं करी कल कर लेंगे, तो वो कहीं ना कहीं वो आपको दस पंद्रह दिन में ही ना आपको इतना ज़बरदस्त निगेटिव इफ़ेक्ट आपको दिखाई देगा उन चीज़ों का। तो मेरे साथ जो हो रहा है वो यही हो रहा है इस टाइम पे। जो मेरा डिसिप्लिन था, जो मेरी मेन पावर थी, कहीं ना कहीं मैंने उसको लूज़ कर दिया और मैं डिसिप्लिन से हट गई हूँ because of vacations, because of relax mode, कुछ भी आप कह सकते हो। तो इसी वजह से जो है चीज़ें नहीं हो रही उस हिसाब से जैसी हमेशा से होती आई हैं। अब I hope कि मैं जल्दी वापस आऊँ फॉर्म में और इस सर्दी से और इस इर्रेगुलरिटी से थोड़ा सा ऊपर उठ जाऊँ, तो जैसे मैं रेगुलर आपके साथ रहती थी वैसे रह पाऊँगी। लेकिन फ़िलहाल सब कुछ पटरी पे से उतरा हुआ है, तो I hope आप लोग समझोगे। और जी अब इन्होंने हलवे में जो देसी घी में थोड़े से, जिसमें दाल का तड़का लगाते हैं ना, उसमें इन्होंने देसी घी में बादाम पूरे फ्राई करके इसमें क्रंची से हो गए थे और वो डाल दिए और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया उसका। तो जी आज के वीडियो में कहने का मतलब ये है कि मुझसे ज़्यादा मेरे हस्बैंड की मेहनत है, उन्हीं का रोल है, उन्हीं की रेसिपी है। अगर अच्छी लगी हो gajar ka halwa आप भी बनाते होंगे, इसमें आप क्या-क्या चेंज करते हो वो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। फ़िलहाल ब्लॉग यहीं पर ख़त्म होता है। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना।
मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay beautiful always.